जय हिंद साथियों। तो साथियों, आज हम आए हैं बहुत ही बड़ी अपडेट के साथ। कहना कि बहुत ज़्यादा ये मतलब डेंजर अपडेट है आप लोगों के लिए, बहुत ही बैड अपडेट है आप लोगों के लिए। देखिए, आपको पता है कि परसों कोस्ट गार्ड का रिजल्ट आया था G D O D B batch 2021 का, ठीक है ना। तो अब उसमें क्या हुआ कि काफ़ी ऐसे स्टूडेंट्स हैं जिनका स्टूडेंट्स का कुछ प्रॉब्लम्स आ रही हैं। जब वो वहाँ पर अपना ईमेल आईडी, उसका पासवर्ड डालते हैं, उसका कैप्चा डालते हैं, तो वहाँ पर कुछ प्रॉब्लम्स आ रही हैं। उस प्रॉब्लम्स को हम बता रहे हैं। देखिए, सबसे पहली प्रॉब्लम्स क्या है, बहुत अच्छे समझेंगे, वीडियो को स्टार्टिंग से अंत तक जरूर देखेंगे। जिन स्टूडेंटों का रिजल्ट अभी तक ओपन नहीं हुआ, उन्हें यही नहीं पता लगा है कि उनका एग्जाम क्वालिफाई हुआ कि नहीं हुआ, तो बहुत ही बड़ी प्रॉब्लम है ना। तो आप लोग जो है, इससे पहले मैंने इस बारे में बताया था कि हो सकता है कि साइट का इशू हो, लेकिन मैंने कोस्ट गार्ड से बात की, कोस्ट गार्ड को मेल किया, उसका रिप्लाई तो नहीं आया, लेकिन बात की तो वहाँ से मुझे कुछ जो है उचित आंसर मिला, तो आपके सामने मैं प्रस्तुत करूँगा, ठीक है ना। देखिए, जैसा कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पर, आपको मैं दिखाना चाहूँगा, यहाँ पर तीन केस हैं, एक्चुअली केस तो चार हैं। सबसे पहला है इनवैलिड candidate, यहाँ पर इनवैलिड क्रीडेंटल्स भी लिख के आता है, ठीक है ना। और एक है रजिस्ट्रेशन क्लोज्ड, एक है ए ए प्रॉब्लम। अब मैं आपको बहुत ही अच्छे से डिटेल में बात करूँगा कि क्या क्या प्रॉब्लम्स हैं। मैं सबसे पहले थर्ड स्टेप की बात करता हूँ कि जिन स्टूडेंट की ए ए प्रॉब्लम है, एक्चुअली ए ए प्रॉब्लम क्या है, देखिए मैंने ऐसा देखा है, मैं आपको दिखाऊंगा अभी ये प्रॉब्लम। काफ़ी स्टूडेंट्स का क्या है कि उनका जब वो ईमेल आईडी अपना पासवर्ड कैप्चर डालते हैं तो उनका रिजल्ट जो है वो ओपन हो जाता है, उनका रिजल्ट जो है ओपन हो जाता है। क्योंकि जब उनका रिजल्ट ओपन हो रहा है तो ओपन होने के बाद वो अपने मार्क्स नहीं देख पा रहे हैं, ना ही क्वालिफाइड ना ही डिस्क्वालीफाइड, कुछ भी नहीं देख पा रहे हैं, केवल वहाँ पर उनको देखने को मिल रहा है ए ए। देखिए my dear, ए ए का मतलब क्या है, क्यों उनको ऐसा देखने को मिल रहा है, ये कहीं ना कहीं हमारी प्रॉब्लम्स नहीं है। देखिए मैं आपको बता दें, ए ए का मतलब है एब्सेंट। यहाँ पर कोस्ट गार्ड ने सीधे ये क्लियर किया है कि आप एग्जाम में एब्सेंट से मतलब आपने एग्ज़ाम नहीं दिया है। तो my dear students, अब आप कुछ नहीं कर सकते, ना ही मैं कुछ कर सकता हूँ। सीधे सीधे आपका रिजल्ट में ए लिख के आ रहा है, इसका मतलब आपने एग्ज़ाम नहीं दिया अकॉर्डिंग टू कोस्ट गार्ड, लेकिन आपने एग्ज़ाम दिया है, यहाँ पर एब्सेंट आ रहा है निकल, कहीं ना कहीं ये उनका इशू है। आपके फार्म में किसी ना किसी प्रकार से कोई एरर्स आया है जो आपका ए ए निकल के आ रहा है, या हो सकता है आपकी प्रेजेंट नहीं लगी है। सबसे इंपॉर्टेंट है कि हो सकता है कि आपके प्रेजेंट नहीं लगी है, इसलिए यहाँ पर ये लिख के आ रहा है ए ए। यही बात को आप डीपली समझ पा रहे हैं। तो भाई जिसका ए लिख के आ रहा है, ये प्रॉब्लम जो है इसका कोई सलूशन नहीं है। इसका सीधे सीधे कोस्ट गार्ड ने जताया कि आप कौन है, आप एब्सेंट थे एग्जाम में, ठीक है ना। लेकिन हाँ, आप एग्जाम में बैठे थे, अब किसी कॉलेज में अगर एग्जाम देने जा रहे हैं तो वहाँ पर आपकी प्रेजेंट नहीं लगी है तो आप जो है वहाँ पर एब्सेंट माने जाते हैं, ठीक है। तो my dear निराश ना हो, इसका कोई सलूशन नहीं है। अच्छा, हम अगर बात करें, अगर हम बात करें सेकंड स्टेप, Registration closed. अब एक्चुअली क्या है कि काफ़ी स्टूडेंट जब अपनी मेल आईडी अपना पासवर्ड डालते हैं, जब मेल आईडी और पासवर्ड डालते हैं तो वहाँ पर उनको देखने को मिलता है registration closed. अब इसका मैटर क्या है, ये मैटर क्या है मैडम, मैं आपको बता दें। देखिए कोस्ट गार्ड ने, आपको पता है कि कोस्ट गार्ड में ढेर सारा फॉर्म पड़ा है, वैकेंसीज बहुत कम है, तो इसलिए कोस्ट गार्ड क्या करता है कि बहुत बहुत छोटी मिस्टेक्स पर वो जो है इस तरह की प्रॉब्लम्स को क्रिएट करता है। जब registration क्लोज का मतलब है कि जब आप मेल आईडी पासवर्ड डालते हैं registration क्लोज देता है, इसका मतलब है कि आपका registration क्लोज वो सीधे देता है कि registration has been closed, तो आपका जो registration है वो क्लोज कर दिया गया है। इस कारण आप अपना रिजल्ट नहीं देख सकते हैं, मतलब आपने फॉर्म में किसी प्रकार से कोई प्रॉब्लम की है, ठीक है ना, किसी प्रकार से कोई रश था आपके फॉर्म में, जिस प्रकार जो है आपका registration क्लोज कर दिया गया है। माय डियर, इसका भी किसी प्रकार से कोई सोल्यूशन नहीं, सीधे कोस्ट गार्ड ने बोला है कि ये स्टूडेंट्स की प्रॉब्लम है, ये हमारी कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है ना। तो अब निराश ना हो, इसलिए मैं आपने आपसे कई बार बोला था कि फॉर्म को बहुत अच्छे से ठीक से सबमिट करें। My dear, देखिए इस प्रकार की प्रॉब्लम्स क्रिएट हो रही हैं, ठीक है ना। हो सकता है आपने फॉर्म को सबमिट करने में कोई प्रॉब्लम की है, है ना, अपना सर्टिफिकेट का जो है उसका क्रमांक अपलोड करने में कोई प्रॉब्लम की है, तो इस तरह की प्रॉब्लम जनरेट होती हैं। थर्ड स्टेप की अगर हम बात करें, मतलब फर्स्ट स्टेप की, तो आप देख पा रहे हैं invalid candidate है इनवैलिड क्रेडेंस। देखिए दोनों एक ही जैसी प्रॉब्लम है, सिमिलर प्रॉब्लम है, ये दोनों सिमिलर प्रॉब्लम है। invalid candidate की भी अगर हम बात करें तो invalid candidate के दो केस हो सकते हैं। invalid candidate के दो केस हैं। सबसे पहला केस तो ये है जो मैं अपने अकॉर्डिंग बताऊं, जैसा कि कोस्ट गार्ड ने मुझे बता दिया कि ज़्यादा बात नहीं हो पाती है, है ना। एक तो बीस बार में फोन रिसीव होता है, मेल का रिप्लाई चौबीस घंटे, अड़तालीस घंटे, बहत्तर घंटे भी लगते हैं, तो इतना समय नहीं है। देखिए invalid candidate के दो केस है। सबसे पहला केस ये कि वो अपनी जो मेल आईडी है, है ना, उसको ठीक से चेक करके डालें भैया। मेल आईडी को बिल्कुल ठीक से एकदम अच्छे से डालें। इसके बाद जो उसका पासवर्ड है, पासवर्ड को बहुत ठीक से डालें, किसी प्रकार से गलती ना हो। इसके बाद बात करें कैप्चर, ठीक है, बहुत अच्छे से कैप्चर भी आप डालें। डालने के बाद ट्राई करें, अगर आप तीन चार बार ट्राई कर देखिए, अब तो साइट की कोई प्रॉब्लम नहीं, क्योंकि लगभग नाइन्टी परसेंट स्टूडेंट अपना रिजल्ट देख चुका है, ठीक है ना। अगर अभी भी आपकी invalid candidate या इनवैलिड क्रेडेंटल्स की प्रॉब्लम आ रही है तो आपने भी किसी प्रकार से फॉर्म में मिस्टेक की है। हमारे स्टूडेंट्स, ये खुद आपकी प्रॉब्लम है। कोस्ट गार्ड ने सीधे बोला है कि ये स्टूडेंट्स की प्रॉब्लम है, किसी प्रकार से हमारी प्रॉब्लम नहीं है। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि काफ़ी ज़्यादा बैड न्यूज है आप कोस्ट गार्ड के स्टूडेंट्स के लिए, जिनके साथ ये तीन प्रॉब्लम्स आ रही हैं। और हाँ, एक और प्रॉब्लम थी जिसके बारे में उसका सोल्यूशन मैंने बताया था। ये प्रॉब्लम है कि जो स्टूडेंट अपना पासवर्ड भूल गए तो उसके लिए तो सोल्यूशन है, वो आसानी से अपना रिजल्ट देख पाएंगे। लेकिन ये जिनके पास तीन प्रॉब्लम्स आ रही हैं, इसका कोई सोल्यूशन नहीं my dear. अब आप डिमोटिवेट ना हो, बस आपके पास एक ही रास्ता, आंख मीच के अभी से ही लग जाइए तैयारी करने के लिए, अच्छे से तैयारी करें और अपने डॉक्यूमेंट्स भाई अभी से ही तैयार कर लें, क्योंकि इसकी वैकेंसी जून में आने वाली है, इसकी इन्फॉर्मेशन आपको जल्द हम देने वाले हैं। तो ज़्यादा अपना टाइम बेकार ना करें और अच्छे से तैयारी करने पे अभी से ही लग जाएँ, ठीक है ना। बस निराश ना हूँ, मिलते हैं अगली प्रॉब्लम्स के साथ, क्या प्रॉब्लम्स और आ रही हैं, ठीक है ना। मिलते हैं न्यूज़ सेशन न्यूज़ टॉपिक के साथ। जय हिंद, जय भारत।